दोस्तों, अगर आप भुना चना कभी-कभी खाते हैं तो फ़ौरन इनको अपनी रोज़ाना की डाइट में शामिल कर लीजिए। खासकर सर्दियों में roasted chana इतना फ़ायदेमंद होता है कि आप यकीन नहीं करोगे। भुना चना खाने में तो काफ़ी स्वादिष्ट होता ही है, साथ ही हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में पोषक तत्वों की खान भुना चना के फ़ायदों के बारे में। नंबर वन, कब्ज में दिलाता है राहत। कॉन्स्टिपेशन के मरीजों को रोज़ाना एक मुट्ठी भुने हुए चने का सेवन करना चाहिए। भुने चने खाने से आपको आराम मिलेगा, साथ ही कब्ज की वजह से हो रही दिक्कतों में भी आराम मिलेगा। नंबर टू, वजन घटाने में मददगार। अगर आप अपने बढ़े हुए वजन से परेशान हैं तो आप भुने हुए चने को डाइट में शामिल करें। इसका सेवन करने से आपको जल्दी भूख नहीं लगेगी। इसमें मौजूद फाइबर पेट को लंबे समय तक भरा हुआ रखता है, जिससे कि आपको भूख जल्दी नहीं लगती है। दरअसल इसमें काफ़ी मात्रा में प्रोटीन और फाइबर पाया जाता है, जो वजन को कम करने में हेल्प करता है। नंबर थ्री, खून की कमी करता है दूर। अगर आपका हीमोग्लोबिन लेवल कम है तो चने का सेवन करें। भुने हुए चने में आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो खून की कमी को दूर करता है। इसलिए इसका सेवन करने से शरीर में खून की कमी दूर होती है। नंबर फोर, इम्यूनिटी करे मजबूत। Roasted chana का सेवन करने से आपकी इम्यूनिटी मजबूत होती है। ऐसे में अगर आप सर्दियों के मौसम में होने वाले बीमारियों से बचना चाहते हैं तो भुने हुए चने का सेवन करें। ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में कारगर है। नंबर फाइव, डायबिटीज़ पेशेंट के लिए लाभकारी। भुने हुए चने का सेवन करना डायबिटीज़ पेशेंट के लिए भी लाभकारी है। भुना हुआ चना ग्लूकोज को सोख लेता है, जिससे कि ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है। इसी वजह से मधुमेह रोगियों को भुने हुए चने का सेवन करना चाहिए। नंबर सिक्स, दिमाग होता है तेज। भुना हुआ चना आपके दिमाग को तेज कर सकता है। चने में प्रोटीन की बहुत मात्रा ज़्यादा होती है, जिसके कारण यह सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। नंबर सेवन, पुरुषों के लिए फ़ायदेमंद है Bhuna chana. चना सबके लिए फ़ायदेमंद होता है। बस एक मुट्ठी भुने चने को सुबह नाश्ते में खाने, साथ ही एक गिलास दूध में शहद डालकर पीने से पुरुषों की शारीरिक क्षमता में वृद्धि होती है। इससे थकान और कमजोरी भी दूर होती है। पुरुषों की सेक्स संबंधी सारी समस्याएं दूर होती हैं। दोस्तों, आइए अब आपको बता दें कि भुने हुए चने का सेवन कब और कैसे करना है। भुने हुए चने को यूं तो आप कभी भी खा सकते हैं, लेकिन अगर आप इसका सेवन सुबह के समय करते हैं तो इससे आपकी सेहत को और भी फ़ायदा होता है। भुने हुए चने को गुड़ के साथ खाना सबसे ज़्यादा बेहतर होता है। Thanks for watching.